नमस्कार दोस्तों, मैं निशा गुप्ता एक बार फिर आपके बीच में how to win friends and influence people by Dale Carnegie की अगली समरी, अगला चैप्टर। जी हाँ, अगला चैप्टर तो मैं शुरू करूँगी, लेकिन उससे पहले जो फर्स्ट चैप्टर था, अगर शहद पाना है तो छत्ते पर हमला ना करें, के अंत में एक लेटर दिया था, एक बहुत ही भावुक कर देने वाला लेटर है जो एक पिता ने अपने पुत्र के लिए लिखा था और ये लेटर आर्टिकल के रूप में अमेरिका के न्यूज़पेपर में छपा था, जो यहाँ पे भी दिया गया है, तो मैं उसको पढ़ना चाहूँगी। पिता भूल जाते हैं। जी हाँ, टाइटल है पिता भूल जाते हैं। बेटे सुनो, मैं जब तुमसे यह कह रहा हूँ तुम सोए हो। तुम्हारा एक हाथ तुम्हारे गाल के नीचे दबा है और तुम्हारे घुंघराले बाल तुम्हारे नम ललाट पर चिपके हैं। मैं तुम्हारे कमरे में चुपचाप आया हूँ। कुछ मिनट पहले मैं लाइब्रेरी में बैठा पेपर पढ़ रहा था, तब ग्लानि की तरंग मेरे मन में जागी। गलती महसूस करते हुए मैं तुम्हारे बिस्तर के पास आया हूँ। बेटे, मैं कई चीज़ें सोच रहा था। मेरा तुमसे व्यवहार गलत रहा है। जब तुम स्कूल जाने के लिए कपड़े पहन रहे थे, मैंने तुम्हें डांटा। जब तुम कपड़े पहन रहे थे तब मैंने तुम्हें डांटा। तुमने अपने चेहरे को तौलिए से हल्के से पोंछा था। मैंने तुम्हें जूते नहीं साफ करने के लिए डांटा। मैं गुस्से में चिल्लाया। जब तुमने कुछ चीज़ें फर्श पर फेंकी थी, मैं तुम्हें चिल्लाया। जब तुमने फर्श पर कुछ चीज़ें फेंकी थी, नाश्ते के समय भी मैंने गलती निकाली। देखिए, एक पिता बार बार अपने बेटे की गलतियाँ निकाल रहा है, उसे डांट रहा है, उसकी कमियाँ बता रहा है। तुमने चीज़ें बिखेर दी, तुमने भोजन को निगल लिया था, तुमने टेबल पर कोहनियाँ रख दी थी, तुमने ब्रेड पर ज़्यादा बटर लगा लिया था। और जब तुम खेलने के लिए निकले और तुमने कहा गुड बाय डैडी, तब मैंने मुंह बनाया और जवाब में कहा अपने कंधों को पीछे रखो। यह सब फिर दोपहर के बाद शुरू हो गया। ये तो सुबह तक का मामला था और फिर से दोपहर में शुरू हुआ। सड़क पर आने के बाद मैंने तुम्हारी जासूसी की। जब तुम घुटनों के बल कंचे खेल रहे थे, तुम्हारे मोजों में छेद थे, मैंने तुम्हें तुम्हारे दोस्तों के सामने शर्मिंदा किया।
जब तुम घर जाते समय मुझसे आगे चल रहे थे, मोजे महँगे होते हैं और अगर तुम्हें इसे खरीदना पड़े तो ज़्यादा सावधान रहोगे। एक पिता की नज़र से सोचो बेटे, पिता की नज़र से सोचो। बाद में क्या तुम्हें याद है जब मैं लाइब्रेरी में पढ़ रहा था, तब तुम दबे पाँव से आए और तुम्हारी आँखों में पीड़ा थी। जब मैंने पेपर से नज़रें ऊपर उठाई, मैं खींचा हुआ था, तुम दरवाजे पर ठिठक गए। मैंने गुस्से से कहा, क्या चाहते हो? तुमने कुछ नहीं कहा। तुम दौड़ते हुए आए और मेरे गले के चारों ओर अपनी बाहें लपेट दी और तुम्हारी नन्ही बाहों ने उस स्नेह को के साथ मुझे जकड़ लिया, जिसे भगवान ने तुम्हारे दिल में खिलाया था और जिसे मेरी अनदेखी भी ख़त्म नहीं कर सकती थी। फिर तुम चले गए सीढ़ियों पर चढ़ते हुए। बेटे, ठीक उसके बाद पेपर मेरे हाथों से फिसल गया और एक अजीब सा डर मेरे मन में घर कर गया। यह आदत मेरे साथ क्या कर रही है? गलतियाँ खोजने की आदत, डांटने की आदत। मेरा बेटा होने का यही मेरा तुम्हारा यह पुरस्कार था। ऐसा नहीं कि मैं तुमसे प्यार नहीं करता, बस यही है कि मैं युवावस्था से ज़्यादा अपेक्षाएँ कर रहा था। मैं तुम्हें अपनी उम्र के पैमाने में माप रहा था, यानी एक पिता जिस उम्र में था उसी उम्र के पैमाने से वो अपने बच्चे को डांट रहा था, उसको माप रहा था, उसको समझा रहा था। और तुम, तुम में कितना कुछ अच्छा है, प्यारा है, सच्चा है। तुम्हारा छोटा सा दिल उतना ही बड़ा है जितनी उन पहाड़ों पर छाई लालिमा। तुम जब दौड़ते हुए अंदर आए और तुमने मुझे प्यार से चूम लिया, तब वह दिल दिखा। मैं तुम्हारे बिस्तर के पास आया हूँ और शर्म से घुटनों के बल बैठा हूँ। यह एक कमज़ोर प्रायश्चित है, मुझे पता है। ये चीज़ें नहीं समझोगे अगर मैंने तुम्हें जागी अवस्था में बताया, लेकिन कल मैं एक सच्चा पिता बनूँगा। कल मैं एक सच्चा पिता बनूँगा। मैं तुम्हारे साथ खेलूँगा, तुम्हारे दुख बांटूँगा, तुम्हारी हँसी में अपनी हँसी मिलाऊँगा, अपनी जबान काट लूँगा जब तीखे शब्द निकलने वाले होंगे।
खुद से कहता रहूँगा, वह एक बच्चा है, सिर्फ बच्चा। वह एक बच्चा है, सिर्फ एक बच्चा। मुझे डर है कि मैंने तुम्हें एक वयस्क के रूप में देखा था। और बेटे, जब मैं तुम्हें तुम्हारे कोट के सिकड़े हुए देखता हूँ तो दिखता है कि तुम सिर्फ एक बच्चे हो। कल तुम अपनी माँ की बाहों में थे, तुम्हारा सिर उसके कंधों पर था। मैंने तुम्हें ज़्यादा मांग लिया और कुछ ज़्यादा ही मांग लिया। लोगों की आलोचना करने की बजाय उसको समझने की कोशिश करें। जी हाँ दोस्तों, लोगों की बुराइयाँ, बच्चों की बुराइयाँ, हमारे अड़ोसी पड़ोसी की बुराइयाँ, हमारे काम अंडर में काम करने वालों की बुराइयाँ करने की बजाय आप उनको अप्रिसिएट करें, उनकी प्रशंसा करें। क्या पता कोई कारण ही होगा कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं, कुछ मजबूरी होगी वो अगर कुछ गलतियाँ कर रहे हैं, बट वो उनकी ज़िम्मेदारी है कि वो गलती ना करें, लेकिन आपका भी दायित्व है कि आप उसको अप्रिसिएट करें। यदि वो गलती कर रहा है तो डांटे नहीं, बल्कि अप्रिसिएट करें, कमियों की कमियाँ बताने के तरीके को बदलें और फिर देखिए परिवर्तन। ये परिवर्तन उस व्यक्ति में लाइफ टाइम आएगा। तो धन्यवाद दोस्तों, फिर एक नए चैप्टर के साथ मिलते हैं। नमस्ते।